इस वीडियो में मैं AutoCAD के Modify toolbar को पूरी तरह से Explain करने वाला हूँ और with example explain करूँगा इस वीडियो को मैंने 2-3 पार्ट में Divide किया है तो सारे पार्ट्स आप जरूर देखिए चलिए अब स्टार्ट करते हैं अगर आप यहाँ पर अपने Ribbon में Second Number के toolbar को देखोगे तो यहाँ पर Modify toolbar है आप यहाँ से Modify toolbar के सारे commands एक्सेस कर सकते हो और यहाँ पर भी आप अगर Menu बार में जाते हो तो यहाँ पर भी आपको Modify toolbar के सारे options available मिलेंगे देखिए यहाँ पर पूरी list है जिसमें से आप कोई भी क्लिक करके यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर जो आपको Modify toolbar दिखा रहा है अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो और भी यहाँ पर commands open हो जाते हैं देखिए अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ Modify toolbar में तो यहाँ पर और भी आपको यहाँ पर command अवेलेबल हो जाएंगे यह सारे commands हम लोग देखने वाले हैं मैंने इस वीडियो को दो पार्ट में divide किया है तो next वीडियो में बाकी बचे हुए सारे commands को use करूगा तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिए चलिए अब modify toolbar के first command के बारे में जानते हैं तो यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ first command में तो यहाँ पर आपको move command मिलेगा तो चलिए जानते हैं move command का use कैसे करते हैं तो अगर आपको AutoCAD में कोई भी object को एक जगा से दूसरी जगा move करना है तो आप यहाँ पर move command का use कर सकते हो तो move command का use कैसे करना है सबसे पहले आप object select कर सकते हो यहाँ पर click करके मैंने object select कर लिया है यहाँ पर आपको जाना है move command में तो यहाँ पर आप click कर सकते हो move command या फिर आप इसका shortcut भी use कर सकते हो तो move का shortcut है M आपको simple अपने keyboard से M type करना है और enter करना है तो enter करता हूँ मैं यहाप या फिर आप इसे select करके यहापर move command भी use कर सकते हो click करता हूँ मैं यहापर move पर यहापर पूछ रहा है specify base point समझे मैं यहापर base point देता हूँ center point और यह center point से मैं यहापर click करके move कर लिया तो इस तरह से आप कोई भी object move कर सकते हो फिर से देखिए यहापर मैं click करता हूँ यहापर जाता हूँ move command और फिर देता हूँ एक base point देखिए यहापर center में base point देता हूँ और यहापर मैं इसे move कर सकता हूँ चलिए जानते हैं कुप practical examples के बारे में तो यहापर मैंने एक floor plan draw किया है तो देखिए अगर यहापर आपको window और doors को अगर position करना है आपको यहापर windows और door अपने plan में fitting करना है कुछ इस तरह से कुछ इस तरह से fitting करना है तो आप यहाँ पर move command का use कर सकते हो चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पर कैसे use करेंगे तो सबसे पहले हम लोग सारे doors fitting कर लेते हैं आपर door को move करने के लिए आपको इस door पर single click करके इसे select करना है उसके बाद आप यहाँ पर move tool पर click कर सकते हो यहा बहुत ही important है base point का मतलब है pick point मतलब आप इस door को move करते वक्त किस point से pick करना चाहते हो तो समझो मैं यहाँ पर point देता हूँ यह वाला point यहाँ पर click करूंगा और इस point को मैं यहाँ पर match कर सकता हूँ देखिए जो मैंने pick point लिया था उसी point को मैंने यहाँ पर wall पर match कर दिया है तो यह base point बहुत ही important है तो देखिए हम लोग अब next door को fit करते हैं यहाँ पर select करना है move पर click करना है उसके बाद आपको base point देना है यह वाला यहाँ पर click करता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर single click करके इसे fitting कर सकता हूँ इसी तरह से आप इसके windows भी fit कर सकते हो देखिए मैं य इस point देता हूँ इस point पर click करता हूँ मैं उसके बाद इस wall के center पर आप इसे रख सकते हो देखिए यहाँ पर आपको center point मिलेगा यहाँ पर दिखा रहा है मुझे midpoint इस पर click करना है यह match हो गया अब next window उपर की side में लगाते हैं तो यहाँ पर मैं select करता हूँ और यहाँ पर म मिल रहा है मुझे यहाँ पर आपको click करना है तो इस तरह से आप base point को pick करके उसे किसी भी point पर match कर सकते हो ठीक है तो यह हो गया हमारा move command चलिए एक और example देखते हैं जो कि mechanical department के लिए है यहाँ पर एक nut bolt की assembly है तो nut bolt की assembly अगर आपको करनी है तो इन पार्ट को आपको move करके पॉइंट दूँगा यहाँ पर देखे base point में center दूँगा यहाँ पर midpoint और इस midpoint को मैं यहाँ पर center point पर रख सकता हूँ तो इस तरह से आप कोई भी assembly कर सकते हो move करके अब देखे यहाँ पर trim कर सकता हूँ मैं इसको tr double enter करने के बाद इन lines पर simple आपको click करना है तो देखे य और example देखते हैं यहाँ पर देखे एक rectangle है और एक circle है इस तरह का अगर हमें move करके कोई object create करना है तो कैसे करेंगे तो simple मैं इस rectangle पर click करता हूँ मैं shortcut tap करता हूँ move के लिए m enter और यहाँ पर मैं center यहाँ पर center दूँगा देखे यहाँ पर मुझे geometric center दिखा रहा है click करना है और उसके बाद आपको इस circle के center पर click करना है देखे यहाँ पर मैंने match कर लिया है अगर आप autocad का पुराना version यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पर आपको geometric center नहीं मिलेगा तो यहाँ पर अगर अगर आप कोई भी geometric center आपको नहीं मिलेगा अगर आप पुराना version यूज़ कर रहे हो तो देखे उस वक्त आपको कैसे move करना है मैंने यहाँ पर geometric center off कर देता हूँ सबसे पहले यहाँ पर देखे इस तरह से आप tracking करके भी geometric center ला सकते हो ठीक है तो यहाँ पर मैं click करता हूँ और इसको center पर match कर देता हूँ तो इस तरह से आप move करके इसको कर सकते हो चलिए अब बढ़ते हैं next command की तरफ देखें यहाँ पर आप जाते हो तो यहाँ पर आपको second command मिलेगा rotate command rotate command का use basically हम लोग किसी भी object को angle में rotate करने के लिए use करते हैं तो चलिए देखते हैं इसके लिए example समझो मैं एक line लेता हूँ यहाँ पर horizontal line लेता हूँ मुझे इसे 45 degree में rotate करना है तो कैसे करेंगे आपको use करना है rotate command चलिए use करते हैं तो मैं यहाँ पर single click करता हूँ अपने line पर और यहाँ पर आप rotate पर click कर सकते हो rotate पर click करना है तेखें यहाँ पर specify base point पुछ रहा है तो rotate करते वक्त base point बहुत important है आप जो base point दोगे वो point आपका fix हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने इस point को base point दिया है अब यहाँ पर मैं angle डालूँगा 45 enter देखें यह जो line है वो automatically 45 में rotate हो गई है तो आपको यहाँ पर base point important है देखें मैं फिर से बता देता हूँ एक बार अगर मैं यहाँ पर line निकालता हूँ तो यहाँ पर मैं और्थो को off कर देता हू और्थो off कर देता हूँ तो आपको समझ में आएगा अगर मैं इस line को rotate करने जाता हूँ यहाँ पर rotate और यहाँ पर base point देता हूँ मैं यहाँ पर तो देखें यह जो rotate हो रहा है यह इस base point के इसाप से हो रहा है तो base point बिल्कुल fix होता है base point कहीं पर move नहीं होगा ठीक है rotate होते rotate कर सकते हो तो rotate करने के लिए यहाँ पर 45 degree में टैप करता हूँ एंटर करता हूँ देखें यह rotate हो चुका है चलिए इसके लिए हम कुछ examples देखते हैं तो यहाँ पर एक floor plan है यहाँ पर civil के लिए architectures वालों के लिए तो अगर आपको यहाँ पर doors और windows को fitting करना है तो doors देखें यहाँ पर door की orientation 90 degree flipped है यहाँ पर तो यह horizontal door है यह vertical door है तो आपको यहाँ पर rotate command का use करके इनको orientation करना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पर देखें दो doors मेरे पास है यहाँ पर available और दो windows है हमें इस plan में से fitting करना है तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले तो यह door मैं यहाँ पर fit कर ले next मुझे यहाँ पर door fit करना है इस जगे पर तो मुझे इस door को 90 degree में rotate करना पड़ेगा तो चलिए करते हैं से 90 degree में rotate select करना है आपको door को यहाँ पर जाना है rotate command तो rotate पर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर base point पुछेगा आप कोई भी base point select कर सकते हो जो आपको fix रखना है त आप देखें यहाँ पर rotate हो रहा है तो यह door हम लोग rotate कर सकते हैं हमें 90 degree में rotate करना है आप यहाँ पर 90 enter कर सकते हो तो 90 enter करना है और अगर आप यहाँ पर ortho on रखते हो अगर आप यहाँ पर ortho को on रखते हो तो आपका जो door है वो automatically 90 90 degree में ही rotate होगा तो ortho on रखते हो तो आपक इसको भी select करके move कर देता हूँ, M for move, M enter, base point देता हूँ यहाँ पर नीचे और यहाँ पर मैं click कर देता हूँ, तो यह हो गया move, इसी तरह आप door को भी rotate कर सकते हो, windows को भी rotate कर सकते हो, देखें यहाँ पर door windows है, मुझे फिटिंग करना है, इसको move करके मैं फिटिंग कर देता हू M for move, यहाँ पर देता हूँ, और इसको मैंने यहाँ पर fit कर दिया है, यहाँ पर midpoint में, अब इसको मैं rotate करके उपर के wall में fit करूँगा, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से हमें fitting करना है, तो इसे rotate करना पड़ेगा, select करना है, shortcut use करेंगे इस बार हम लोग, तो shortcut के लिए arrow type करना है, keyboard से arrow, arrow for rotate, तो rotate के लिए arrow type कर कीजिए और यहाँ पर enter कीजिए, enter करने के बद आपको यहाँ पर base point देना है, कोई भी point दे दीजिए यहाँ पर fix, और देखिए ortho on होने के वाज़े से हमारा जो window है, वो 90 degree में rotate हो रहा है, सिर्फ आपको cursor को हिलाना है यहाँ पर, तो अब horizontal आने के बाद आपको click करना है, यह हो गया हमारा rotate, और यहाँ पर मैं select करके इसको move कर देता हूँ, m for move, m enter, base point देना है यहाँ पर, और यहाँ पर मैं यहाँ पर select कर सकता हूँ, इसका midpoint, तो यहाँ पर midpoint देता हूँ, इस wall का, यहाँ पर मैंने इसे fitting कर दिया है, मैं यहाँ पर draw करने वाला हूँ, तो अगर इस circle को आपको draw करना है, तो इसका center point चाहिए होगा, और center point तभी मिलेगा जब यह line होगी, ठीक है, तो यह line हमें चाहिए सबसे पहले, तो यहाँ पर आपको 30 degree में rotate करना है, दोनों side में 30 degree हैं यहाँ पर, तो कैसे करेंगे, तो इसमें apply करता हूँ मैं, आपको सबसे पहले तो इस line को rotate करना होगा 30 degree में, तो आपको clockwise और anti-clockwise, दोनों side में 30, 30 degree में rotate करना है, तो चलिए देखते हैं कैसे करना है, ro type करना है, अपने keyboard से ro, या फिर आप उपर click भी कर सकते हो, ठीक है, enter करना है, ro के बाद, enter करने के बाद, य आपको angle type करना है, ठीक है, तो यहाँ पर angle मुझे clockwise 30 degree में rotate करना है, तो clockwise अगर आपको rotate करना है कोई भी line, तो आपको minus 30 degree डालना होगा, ठीक है, अगर कोई भी line या फिर कोई भी object आपको clockwise rotate करना है, तो आपको value minus में डालना है, और अगर आप anti-clockwise rotate करना चाहते हो, तो आपको value प्लस में जाल डालना है ठीक है तो मैं यहां पर माइनस 30 एंटर करता हूं यहां पर देखिए जो लाइन थी सेंटर लाइन वह 30 डिग्री clockwise रोटेट हो चुकी है ठीक है मगर यहां पर हुआ क्या कि हमारे सेंटर लाइन यहां पर गाइब हो गई मतलब यह जो सेंटर लाइनी है हमारी करते wroteat हो गई तो तो हमें फिर से सेंटर लाइन निकालता पड़े गया उससे अच्छा क्या कर सकते हो मारा है –30% पर क्लिक करने के वज91 आपको रिजल्ट chilli और ही हम लोग यहां पर करसे Sehr से में मिलगया है तो मैं फिर से करूंगा यहां पर सिलेक्ट ओर रोटेट एंटर करूंगा बेस पांट दूँगा center यहाँ पर और यहाँ पर फिर से copy पर click अब मुझे anti-clockwise rotate करना है इसलिए मैं value positive डालूँगा 30 positive 30 enter तो देखें यहाँ पर anti-clockwise हमारी line rotate हो गई है ठीक है तो इस तरह से आप अपने rotate command का use कर सकते हो अब मैं c enter करता हूँ for circle यहाँ पर draw करता हूँ d enter d enter for diameter 5 enter फिर से मैं space करूँगा center दूँगा यहाँ पर click करके d enter करूँगा और यहाँ पर 5 enter करूँगा इस तरह से आप अपने circle को draw कर सकते हो यह 4 circle मैं ने draw कर लिए है ठीक है तो चलिए अब हम copy command के बारे में जानते हैं यह बहुत ही जादा use होता है copy command देखिए आपको कैसे use करना है तो यहाँ पर अगर modify tool मार में जाते हो यहाँ पर तो यह जो circles आपको नजर आ रहे हैं यह icon है copy command के लिए तो चलिए इसको use कैसे करते हैं देखते हैं तो copy command आप किसी भी object को या फिर line को या फिर circle को multiple time copy करने के लिए use कर सकते हो ठीक है तो copy करने के लिए यहाँ पर आपको simple object को पहले select करना है यहाँ पर object को select करने के बाद आपको यहाँ पर copy पर click करना है copy पर click करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से बेस point पुछेगा ठीक है तो base point कोई भी आप यहाँ पर दे सकते हो मैं यहाँ सेंटर देता हूँ क्लिक करके आप इस object को कही पर भी click कर सकते हो मैं यहाँ पर फिर से click करूँगा देखें यहाँ पर copy तयार हो चुकी है फिर से यहाँ पर click करूँगा और एक copy तयार हो जाएगी इस तरह से आप click करके इसके multiple copies तयार कर सकते हो तो copy करने के 2-3 methods हैं चलिए जानते हैं वो 2-3 methods कौन-कौन से हैं तो यहाँ पर मैं आपको first method के बारे में बताने वाला हूँ तो यहाँ पर अगर आप देखते हो copy by point to point method है न तो अगर आपको कोई भी object point to point copy करना है तो आप इस command का use कर सकते हो देखें आप point to point कैसे move करना है समझो मुझे इस circle को इस चारो corner में copy करना है कुछ इस तरह से आपको result मिलने वाला है तो चलिए इसको कैसे copy करते हैं देखते हैं तो आपको सबसे पहले object select करना है यहाँ पर circle उसके बाद यहाँ पर जाना है copy में copy का अगर आपको shortcut use करना है तो shortcut है co ठीक है तो co use कर सकते हो आप या फिर cp भी type कर सकते हो cp cp also for copy ठीक है तो मैं cp enter करता हूँ यहाँ पर enter करने के बाद यहाँ पर फिर से आपको base point पुछेगा यहाँ पर base point बहुत ही important है क्योंकि जो आप base point दोगे यहाँ पर मैंने center दिया base point वही point मैं यहाँ पर रख सकता हूँ ठीक है यहाँ पर भी आपका click हो जाएगा यहाँ पर भी आप click कर करके copy कर सकते हो ठीक है तो यह हो गया point to point copy अब एक point से दूसरे point में कोई भी object copy कर सकते हो ठीक है इन 5 distance पर copy किया है या फिर 4 distance पर यहाँ पर copy किया है ठीक है तो इस तरह का अगर आपको result करना है आपके पास distance available है और आपको कोई भी object copy करना है तो आप इस तरह से कर सकते हो देखिए कैसे करना है यहाँ पर देखते हैं देखिए यहाँ पर दो circles है तो दोनों circle पर मैं click करक करूंगा और यहां पर जाओंगा मैं copy पर copy पर click करना है उसके बाद आपको पूछेगा specify base point तो यहां पर मैं center पर click करता हूं इस circle के इसको base point दूंगा अब direction देना है आपको किस direction में आपको copy करना है मैं simple direction left side मैं direction देता हूं अब मैं यहां पर distance डालूंगा तो left side में देखिए यहां पर जो angle है वो गलत हो रहा है हमारा तो यहां पर आपको simple ortho को on रखना है और उसके बाद यहां पर देखिए बिल्कुल straight copy हो रहा है तो यहां पर आप distance डाल सकते हो first distance at 20 20 एंटर करना है second distance है 50 3rd distance से 75 और 4th distance से 100 एंटर तो देखिए मैंने यहां पर distance by distance copy किया है फिर से एक बार बताता हूं मैं सबसे पहले आपको object select करना है उसके बाद copy पर click करना है उसके बाद एक base point क्लिक करना है direction देना है कि किस direction में आप इसे copy करना चाते हो उसके बाद आप यहां पर distance डाल सकते हो 20 एंटर उसके बाद 50 एंटर 75 एंटर and 100 एंटर इस तरह से आप सारे circles पर copy कर सकते हो ठीक है चलिए एक औरा example देखते हैं यहां पर आपको दिख रहा है कि right side में यहां पर बहुत सारे doors fitting किये गए हैं अगर आपको इस तरह से door अगर copy करना है तो आप कैसे करोगे तो यहां पर देखिए यहां पर जो हमें दिख रहा है यहां पर एक door है उसको सबसे पहले move करके और फिर copy करके हम यहां पर place कर देते हैं select करता हूँ मैं shortcut type करता हूँ copy के लिए CP और CO use करता हूँ मैं एंटर करता हूँ base point दूँगा यहाँ व्हाँ पर door का base point ये point और ये point मैं यहां पर रख दूँगा और फिर यहां पर भी click कर सकता हूँ और फिर यहाँ पर भी और यहाँ पर भी कितने easily हमने इसे copy कर लिया है इसको आप delete भी कर सकते हैं तो यह हो गया हमारा copy command चलिए अब देखते हैं modify toolbar के चौथे command को जो की है यहाँ पर mirror command तो mirror command किसलिए उसकरते हैं generally mirror command यह symmetrical objects के लिए यूज करते हैं देखिए यहाँ पर एक object है जो की symmetric है ठीक है तो इस तरह का अगर आपको object create करना है तो आप यहाँ पर mirror command का यूज कर सकते हो देखिए मैं यहाँ पर एक side में arc बनाया है यह arc मुझे दूसरे side में भी चाहिए कुछ इस तरह से तो दोनों side में मुझे arc जब यहाँ पर जरूरत है तो आप यहाँ पर mirror का use कर सकते हो कैसे करेंगे तो देखिए मैं यहाँ पर arc पर क्लिक करता हूँ सबसे पहले आपको arc को select करना है उसके बाद आप यहाँ पर mirror कमांड ले सकते हो mirror कमांड पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको command line पर देखना है यहाँ पर क्या पूछ रहा है specify first point of mirror line specify first point of mirror line तो mirror line देना है आपको मैं यहाँ पर center line देता हूँ देखिए यहाँ पर इंटर लाइन देना है, first click यहाँ पर और second click आपको यहाँ पर नीचे करना है, इस लाइन पर, और यहाँ पर erase source object यहाँ पर no करना है, तो यहाँ पर no करना है, erase source object का मतलब होता है कि आपको यह source object है, जो हमारा main object है, उसको erase करना है या नहीं तो हमें erase नहीं करना इसलिए मैं यहाँ पर no करूँगा तो मैंने यहाँ पर no कर दिया है और यह object mirror हो चुका है फिर से करते हैं चलिए फिर से देखते हैं आपको object select करना है यहाँ से mirror लेते हैं फिर centerline पर दो click करना है first उपर और second नीचे click करना है और यहाँ पर no पर click करना है तो यहाँ पर यह mirror हो चुका है चलिए जानते हैं next example के बारे में इस example में अगर देखा जाए तो देखें यहाँ पर जो है मैंने कोई भी centerline draw नहीं की है आपको mirror object चाहिए मगर आपके पास centerline available नहीं है फिर भी आप mirror कर सकते हो ठीक है तो कैसे करते हैं देखिए तो मैं इस object वो सबसे पहले select करता हूँ इस curve को select करने के बाद मैं यहाँ पर shortcut use करूँगा mirror के लिए mirror का shortcut है MI तो यहाँ पर mirror के लिए shortcut MI है enter करता हूँ मैं यहाँ पर enter करने के बाद यहाँ पर आपके पास अगर center line available नहीं है, फिर भी कोई problem नहीं, आप सिर्फ point दे कर भी कोई भी object mirror कर सकते हो, सिर्फ दो point की आपको जरूरत है, सिर्फ दो point की जरूरत है, अगर यहां पर आप ortho mode को अफ रखते हो, और तो अगर mirror करते हो, फर्स्ट point मैं यहां पर देता हूँ, और तो यह line के हिसाब से mirror होता है, ठीक है, अगर आप यहां पर click करते हो perfect, तो यह perfect mirror होगा, तो इस तरह से आप mirror कर सकते हो,